साथियों नमस्कार। साथियों आज का दिन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आज आप दिन के ही इस चीज़ का प्रैक्टिस कर रहे हो कि आपका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो कहाँ पे आया और बहुत से लड़के हैं वो अपना एग्ज़ाम सेंटर निकाल भी चुके हैं और बहुत से हैं उनका साइड में एरर आने की वजह से अभी तक वो निकाल नहीं पा रहे हैं और काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है दोस्तों। इन इसी वजह से मैं आपके लिए सेकंड वीडियो, वैसे मैं दिन के दो या ढाई बजे के समथिंग भी आपके लिए एक वीडियो अवेलेबल करवा चुका हूँ। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मकसद ये है कि आपके जितने भी सारे सवाल हैं उन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में कंप्लीट रूप से मिलेगा। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, लेकिन इस वीडियो में आपको कंप्लीट रूप से सारे सवालों का जवाब मिलेगा। आप वीडियो को एंड तक देखेगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आपके मन में सारे बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं इस इस वक्त कि दो फॉर्म लगे हैं तो दोनों के एग्ज़ाम सेंटर निकल रहे हैं या नहीं नहीं निकल रहे हैं, होम डिस्ट्रिक्ट मिला है या नहीं मिला है। अगर दो फॉर्म लगाए हैं तो उनमें से एग्ज़ाम सेंटर दोनों का कहाँ पे आएगा, जहाँ से फॉर्म लगाए हैं वहीं से एग्ज़ाम सेंटर आएगा। बहुत से लड़के कमेंट करके ये भी बता रहे हैं कि सर हमने दो फॉर्म लगाए हैं लेकिन निकल हमारा एक ही फॉर्म रहा और एक फॉर्म नहीं निकल रहा। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों पर विश्लेषण करेंगे और मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहता हूँ, शॉर्ट में मैं आपको बता दूंगा कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करना है और डायरेक्ट मैं आपको लिंक दे दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आपको आप डायरेक्ट वहाँ क्लिक करें और क्लिक करने के बाद में जैसे ही साइट पर ट्रैफिक कम होता है तो ट्रैफिक कम होने के बाद में आप अपना एग्ज़ाम सेंटर है कौन से ज़िले में आया है वो सारी चीज़ें आप कंफर्म कर पाओगे। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि इनमें और भी सारे कन्फ्यूजन है आपके, फॉर्म किसके डिलीट हुए हैं ये भी सारी चीज़ आपको बहुत से बंदों का यह है कि फॉर्म भी डिलीट हुए हैं, तो फॉर्म डिलीट हुए हैं किनके वो भी इसमें अपन इन्फॉर्मेशन डालेंगे। और S S O I D miss हो गई तो अपन किस प्रकार से S S O I D के पासवर्ड मिस हो गए, S S O I D miss हो गई तो सब कुछ मिस हो गया यूँ समझ लो। S S O I D तो आपकी मिस होनी ही नहीं चाहिए, S S O I D miss हो गई तो सब कुछ मिस हो गया यूँ समझ लो, आपका फॉर्म निकलेगा ही नहीं, आपके कौन से ज़िले से आपने फॉर्म लगाया वो सारा सब कुछ निकलेगा ही नहीं, सब कुछ बेकार हो जाएगा। तो S S O I D तो आपको रखना ज़रूरी है और S S O I D के पासवर्ड अगर गुम हो गए तो आप कमेंट करके मुझे बताएँ, आपके व्हाट्सअप नंबर मुझे डालें, मैं आपको व्हाट्सएप पे कनेक्ट करके फिर उसको मैं डायरेक्टली आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको फॉरगेट करना है, सारा सब कुछ सिस्टम में उस प्रकार से आपको बता दूंगा। और अगर फॉर्म डिलीट वाला ऑप्शन है, बहुत से लड़कों के कमेंट ये भी आ रहे हैं कि सर डबल फॉर्म लगाएं तो उसमें एक फॉर्म डिलीट हो गया, एक फॉर्म का जिलेवार जहां पे आपकी जिस ज़िले में आपका एग्जाम सेंटर आया तो उसका उसमें इन्फॉर्मेशन नहीं डाली गई है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट स्टेप समझाता हूँ। अगर आपके फर्स्ट स्टेप में समझ में नहीं आया तो मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। वैसे मैंने दिन में वीडियो डाला था, वो स्टेप बाय स्टेप में आपको बताया था, सारी इन्फॉर्मेशन उसमें मैंने डाला था कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। तो चलो पहले मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करके बता देता हूँ कि S S O I D में आपके पासवर्ड कैसे डालने हैं, आपकी डेट ऑफ बर्थ कैसे डालनी है, वो सारी चीज़ें बता देता हूँ। फिर उसके बाद में अपन नेक्स्ट जितने भी आपके कन्फ्यूजन है उन पर अपन चर्चा करेंगे।
सबसे पहले आपको S S O I D Rajasthan police करके गूगल पे सर्च करना है। आपके पास फर्स्ट वाली साइट आएगी, आपको उसी पे क्लिक करना है। वो साइट खुलते ही आपको इस प्रकार का इंटरफेस सामने आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले S S O I D और नीचे पासवर्ड और उसके नीचे कैप्चर डालना है। S S O I D, password और कैप्चर डालना मैं आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ। ये तीन प्रोसेस करने के बाद में आपके सामने नेक्स्ट जो पेज खुलकर आएगा वो इस प्रकार का आएगा। थोड़ा सा टाइम ये ले सकता है क्योंकि इस टाइम पे ट्रैफिक ज़्यादा है और शाम का टाइम है, इस टाइम पे सभी सर्च करें तो ट्रैफिक ज़्यादा है। आप 10 या 11 बजे नाइट में सर्च करें या मॉर्निंग में जल्दी आप इस चीज़ को सर्च करें तो थोड़ा सा टाइम ये यहाँ पे जो लॉगिन होने में थोड़ा सा टाइम ले सकता है। लॉगिन होने के बाद में आपके सामने नेक्स्ट ये वाला स्टेप खुलकर आएगा और उसके बाद में आपके सामने खुलकर आएगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट स्टेप टू है, रिक्वायरमेंट स्टेप टू पे ही आपको क्लिक करना है। वहाँ पे जाके आपका एप्लीकेशन निकलेगा और एप्लीकेशन के बाद में आपको एप्लीकेशन का जो सेकंड वाला ऑप्शन आएगा वहाँ पे आपको एक लिंक दिया होगा, उस लिंक पे आपको जाकर क्लिक करना है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि वो लिंक आपको डिस्ट्रिक्ट जो आपको इन्फॉर्मेशन है उसमें यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो सेकंड आपके सामने पेज खुल कर आएगा और वहाँ पे उस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद में आपको वहाँ पे होगा कि आपका एग्जाम सेंटर डिस्ट्रिक्ट लिखा होगा, उस पर क्लिक करते ही फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आएगा और उस पर आपको किस प्रकार से अपनी इन्फॉर्मेशन डालनी है और आपको वहाँ से लॉगिन कर लेंगे। अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो मेरे को कमेंट करके बताओ और आपके रोल नंबर है वो भी आप मेरे को डायरेक्ट डाल सकते हो। हालांकि रोल नंबर मत डालना आप डायरेक्ट, क्योंकि वो पब्लिक हो जाएंगे, तो रोल नंबर आपको डालना नहीं है कमेंट बॉक्स में। आपको सिर्फ अपने स्तर पे ही चेक करवाना, अपने कंप्यूटर वाले से चेक करवा लेना, मॉर्निंग में निकल जाएगा, क्या दिक्कत है, कोई कॉल लेटर थोड़ी अभी निकला, अभी तो आपका डिस्ट्रिक्ट ही तो बताया कौन से जिले में आपकी एग्जाम आई है। दोस्तों अभी बहुत से कन्फ्यूजन है आपके मन में, तो मैं आपको इस वीडियो में कंटिन्यू बता रहा हूँ कि दो फॉर्म लगे हैं तो वो कहाँ से आपको एग्जाम दे पाएंगे आप, उसका कोई फॉर्म डिलीट थोड़ी हुआ, वो सारा आप वीडियो में एंड तक बने रहेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और इस प्रकार आपके सामने सबसे पहले आपको अपने फॉर्म संख्या ऊपर डालनी है, आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो सबसे ऊपर डालनी है, नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है और जो कैप्चर होता है उस पर आपको सर्च करके कैप्चर के जो कोड हैं वो आपको देख लेना है। कैप्चर कोड निकलने के बाद में आपके तीनों होने के बाद में आपका है जो सेंटर लोकेशन डिटेल्स आपको बता देगा। तो दोस्तों वो प्रोसेस आप अच्छी तरह से, आपको अच्छी तरह से मोबाइल चलाना आता, आपको सारी चीज़ें आती है, ये इसमें ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं। यहाँ तक अगर आप पहुँच गए तो आप निकाल ही लोगे, आराम से निकालोगे। लेकिन दोस्तों आपके जो कन्फ्यूजन है वो मैं बता रहा हूँ कि आपके बहुत से कन्फ्यूजन है और मैं इस वीडियो में आपको एंड तक बताऊंगा कि आपके क्या-क्या कन्फ्यूजन है और दूर होनी चाहिए। पहला आपका कन्फ्यूजन है, दो फॉर्म लगे हैं तो दोनों के एग्जाम सेंटर्स, अगर आपने जिस ज़िले से फॉर्म लगाया वहाँ आपका एग्जाम सेंटर नहीं आया है। दोस्तों अगर वीडियो लंबा हो गया तो मैं आपको कल वाले वीडियो में बता दूंगा, अगर आप यहाँ तक पहुँच गए तो मैं आपको बता ही देता हूँ, शॉर्ट में बताऊंगा, मुश्किल से एक या डेढ़ मिनट और लगेगी, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दो फॉर्म लगे हैं तो एग्जाम सेंटर लगे हैं, होम डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम सेंटर नहीं मिला है, होम डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम सेंटर नहीं मिला है। जहाँ से फॉर्म भरा है वहाँ एग्ज़ाम सेंटर नहीं मिला है। जयपुर से फॉर्म भरे हैं लड़के, किसी का अजमेर आ रहा, किसी का कोटा आ रहा, किसी का उदयपुर आ रहा, किसी का अलवर आ रहा। जहाँ से आपने एग्ज़ाम, जहाँ से आपने फॉर्म भरा है अलग अलग जगह आपका एग्ज़ाम सेंटर आ रहा है। सबसे बड़ा कन्फ्यूजन दूर हो गया। सेकंड कन्फ्यूजन है होम डिस्ट्रिक्ट में कोई एग्ज़ाम सेंटर नहीं मिल रहा है। थर्ड कन्फ्यूजन है फॉर्म किसके डिलीट हो रहे हैं, फॉर्म में गलती रह गई थी और फॉर्म अगर आपने एडिट नहीं करवाया तो फॉर्म उनके डिलीट हो रहे हैं। जिनमें ज़्यादा गलती रह गई थी उनके ही फॉर्म डिलीट हो रहे हैं। बाकी फॉर्म अगर जिन्होंने अपनी फॉर्म के ऊपर, जिस भी बंदे ने फॉर्म के ऊपर अपनी डेट ऑफ बर्थ और जो सिग्नेचर किए हुए वो फ़ोटो के ऊपर लगाते हैं वो नहीं लगाया है तो उसमें तो कैप्चर कर रहा है, सारी चीज़ें उसमें सब कुछ फॉर्म शो कर रहा है। जिसके फॉर्म में मिस्टेक रह गई थी तो वो भी फॉर्म शो कर रहा है और यहाँ पे उसके भी ज़िले व जो डिस्ट्रिक्ट कौन सा है सेंटर वो सारा सब कुछ उसे भी बता रहा। तो फॉर्म उन्हीं के डिलीट हुए हैं जिन्होंने ज़्यादा गलतियाँ की है। इस पर मैं आपको सेपरेट वीडियो भी बता दूंगा, थोड़ी देर में मैं नेक्स्ट वीडियो डालता हूँ क्योंकि ये वीडियो लंबा हो गया, आप एंड तक नहीं रहे हो। Thank you दोस्तों।